हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल मैं हूं सुमन और आप देख रहे हैं सुमन्स व्लॉग एंड लाइफ स्टाइल आज है कितनी तारीक है वेवो सुमी आज 26 सेप्टेंबर है और आज संदे है और आज सुमी की मीटिंग थी तो इसलिए सुमी ने यूनिफॉर्म बारे में बताया जा रहा था कि क्या इनको खाना चाहिए और नहीं खाना चाहिए चाट मी उन्हां करता है और आज भी मैंने साड़ी पहन रखी है ब्लू कलर की साड़ी है और आज भी मैं हैंकी टेक कर रही हूं ठील में एक लिया है और सुमी कह रही है कि आपका ये मंगल सूत्र बहुत प्यारा लग रहा है तो आप लों को कैसा लग रहा है प्assyेज का मिंग कर कर जरूर बताईएंगा नाने के बाद मैं चट पे आगे थी कपड़े फेलाने और यह वी साड़ी है जिसमें मैंने कल ब्लॉक डाला था और आज संडे है तो देखिए इस पीछे दूसरे की छट पे भी काफी कपड़े फैले हुए हैं और यहाँ पर सुमी वीडियो बना रही हैं तो काफी कुछ हिला डुला रही हैं और मस्ती कर रही हैं और आज बच्चों की यूनिफॉर्म भी धुलनी थी तो कपड़े भी ज़्यादा हो गयते और सुबह खाना भी जल्दी बनाना है तो इसलिए फटा फट से सारे काम हो रहे हैं यह ममा तोड़ रही है फूल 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 जिसके लिए तोड़ना है दादी के लिए दादी को भगवान पर चढ़ाने है आज मैंने गुईयां की सबजी बनाई है और उसके साथ पूड़ी बना रही हूँ यह गुईयां जो है हमारे खेतों की है और बहुत अच्छी है इसमें एक भी गुईयां खराब नहीं निकली है तो यह बहुत अच्छी है और यहां पर मैं पूरी तल रही हूँ तो इसलिए मेरा खाना जो है बहुत जल्दी बन गया आगे अगर दुपैर में किसी को भूंक लगेगी तो कुछ और भी बना दूँगी लेकिन फिलाल अभी इतना ही बन कर तयार हो गया है मेरा अच्छी बात नहीं है बतार हैं अच्छा जो आप शेटानी कर भी हो जो दे दिया और अभी चाय पीने का मन कर रहा है क्योंकि बहुत थकान सी हो गई है और आप तो जानते ही है कि आज संडे है तो संडे को तो और धेर सारे काम होते हैं कपड़े दोना बात्रून वाश करना और भी खाना बनाना सारी चीजे होती हैं तो काफी टाइम लग गया और उसके अलावा मैंने अभी अभी एक वीडियो और भी शूट किया है नोस पिन का और आप देख सकते हैं कि मैंने एक पहन भी रखी है तो कैसी लग रही है बताईएगा मुझे जरूर और जल्दी आप तक वो वीडियो भी पहुच ज जो बच्चे शाइकर चलाते हैं उनकी बेज़िती होती है सीधे स्कूर्टी पर आओगी एरोप्लेन उड़ाओगी अभी जो है हैंकी टक है मैं सो गई थी इतना थक गई थी मैं सो गई थी और सुमी इसको देखके मांग रही है कह रही है मम्मी इसके लिए तो नाग में छ अग्वा बनाने जा रही हूं चलो आप भी मेरे साथ किछिन में चलो जलदी से अल्वा बनाते हैं हल्वा बनाते हैं हल्वा फुजी का हल्वा वही जल्दी बन जाता है जाँ छोड़ो पिटोगी है मेरे बच्चों ने किचिन को कुछ इस तरीके से फैलाया है तो जरा उसको मैं समेट लूँ उसके बाद हल्वा बनाऊंगी पहले बालों को मैं सही कर लूँ अब ठीक है फटा फट से पहले किचिन साफ कर लूँ फिर हल्वा बनाऊंगी पूरा किचिन फैल गया है अस्त व्यस्त मैं सोच रही थी कि मैं आकर बस किचिन में हल्वा बना दूंगी लेकिन काफी कुछ फैला हुआ है तो वही मैं समेट रही हूँ और कुछ बरतन तो साफ है उनको मैं नीचे लगा दे रही हूँ और कुछ चीजे किचिन फिरिज से बाहर निकल कर रखी है तो उनको मैं फिरिज में रख रही हूँ और बॉटलें देखिए बच्चों ने कैसे फैला दिये और इसमें ब्रेड थी तो ब्रेड निकाल के खाई गई है और उसका रैपर वहीं पे रख दिया गया है और बेबुस उमी की खास यादा थे कि फिरिज से निकाल कर अगर वैसी कोई चीज है पौरी थीन में रखी है और खाएंगे तो उसका रैपर उसी में छोड़ देते हैं चाहे वो बिस्किट हो केक हो कुछ भी रैपर उसी में पड़ा रहता है चाहे मिठाई का डबबा हो तो मिठाई खाली हो जाती है और मिठाई का डबबा उसी फिरिज में रखा रहता है तो यह हाल है बच्चों का और मेरे ख्याल से सारे बच्चों का यह हाल रहता है और गुईया की सबजी मैंने बनाई थी जो स तोड़ी सी बच्ची हुई है तो उसको निकाल के मैं फ्रिज में रख दूंगी यहां से बरतन निकाल के मुझे आंगन में ले जाना होता है वहीं पर हाउसल पर दुलती है कि चिन में मैं तब दुलवाती हूं जब थोड़े से बरतन होते हैं तो अभी तो काफी कुछ हटा दिया है मैंने बस यह गीले कपड़े से यह फर्ष साफ करनी है फर्ष नहीं इसको क्या बोलते हैं तो यह चाय की पत्ती थी तो मैं पॉलिथीन में पॉलिथीन यहां पर रखती हूं तो जो भी गीला कुड़ा दिया है होता है वो मैं उसी पॉलिथीन में डालती रहती हूं और फिर उसके बाद डेस्टिमिन में ले जाके डाल देती हूं और आज गैस पे चाय गिर गई थी मुझसे ही खौल गई थी जादा और कुछ और काम में करने लगी थी तो इस पे गिर गई थी तो मैं थोड़े से जादा ही है बस जितनी देर आप सोलो उतनी देर आराम रहता है जैसे ही आप उठो फिर काम एक बर स्टार्ट होता है तो खत्मी नहीं होता तो यहां बेसिन से मैं सारे जो बरतन है उसको निकाल कर आगन में रखाए हूं और यह जो कप हैं यह मैं महरी को धुलने के लिए पानी देती हूं क्योंकि काफी उसने शीशे के ग्लास और कभी तोड़े हैं तो मैं जादातर कोशिश करती हूं कि मैं खुदी धुलनूं और जब मैं बरतन धुल लई थी तो मुझे लगा कि टंकी में पानी भी खतम होने वाला है क्योंकि गरम-गरम पानी आ रहा था जब अगर कहीं बॉटल लखी हो तो लेकर आओ तो पानी भी भनने लगी और उसी समय हाउसल पर भी आ गई तो यह टोकरी मुझे खाली करके उसको देना है तो बरतन भी इसी समय लगाने है मुझे एक साथ आप देख सकते हैं कि कितने काम आ गए जैसे ही मैं किचिन में आई और सुबा भी मेरा यही हाल होता है जब मैं उठती हूँ उस समय भी हाउसल पर आती है दूद वाला आता है कुड़े वाला आता है तो और ब्रेड वाला आता है तो मेरा हाल बिलकुल ऐसे ही होता है जैसा कि आप इस समय देख रहे हैं लेकिन एक साथ सारे काम हो जाते हैं तो म पहले में बाहर रखती थी तो एक अंकल ने मुझे बताया शौप कीपर ने कि आप इसको फ्रीजर में रखा करिए तो सूजी मैदा बेसन ये सारी चीजे में फ्रीजर में रखती हूं तो हमेशा सेफ रहता है उसमें कीडे नहीं पढ़ते हैं और आप जब मन आपका चाहे त उसमें काफी चीजें आ जाती है एक कंटेनर में भरके मैं रख देती हूं और सुमी मुझसे पूछने आई थी कि क्या बना रही हो तो सूजी का हलवा इसली बन जाता है और बच्चों का पेट भी भर जाता है और मैं बना रही हैं उच्छाय हलवा बन चुका है ये बन गय है हल्वा कैसा लग रहा है कमन करकर जरूर बताना तो फ्रेंड्स चाय भी बन गई है और हल्वा भी बन गया है और आज का ब्लॉग मैं यहीं पर खत्म करती हूं आप लोग कैसा लगा प्लीज डू लाइक शेयर और कॉमेंट एंड सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल स आपसे नेक्स वीडियो में पसीना बहुत हो रहा है तब तक के लिए वाबाए मिलते हैं कल जरूर मिलेंगे आपसे बाबाए